नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मार्केट से Cocopeat का जो ब्लॉक हम लेके आते हैं उसे यूज करने का सही तरीका, कैसे यूज करना चाहिए और किस किस काम में हम Cocopeat को अपने Garden में ले सकते हैं जो बेहतर होगा और कहाँ उसका ड्रॉबैक होगा, तो हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। और उसके साथ साथ वीडियो के आखिर में दोस्तों हम देखेंगे कि इस प्रकार अपने ही पौधे से तैयार किए गए बैंगन के बीज सीड्स को हमें सीडलिंग मिक्स कैसे बनाना है और उसमें कैसे लगाना है। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई पार्ट स्किप मत कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहें। तो दोस्तों ये देखिए, ये 10 लीटर की बाल्टी है जिसमें हमने आधी बाल्टी से ज़्यादा पानी भर रखा है और ये एक केजी का Cocopeat का ब्लॉक है। ये और भी कई तरह फाइव के जी में और हाफ के जी में भी आते हैं ब्लॉक। तो इस ब्लॉक को देखिए पॉलीथीन से कवर है, हम पॉलीथीन हटा लेंगे। और Cocopeat दोस्तों अपने फाइव टाइम एक्सपेंड होता है, अगर एक के जी का है तो ये फाइव के जी, फाइव लीटर पानी एब्जॉर्ब कर लेगा अपने अंदर। तो हमने आधे लीटर से थोड़ा ज़्यादा पानी, आधे बाल्टी से थोड़ा ज़्यादा पानी रखा और उसमें हम ये ब्लॉक को इस तरह से डुबा देंगे। आप देख सकते हैं बुलबुले जो निकल रहे हैं, ये इसके जो एक्सपेंड होने की कह सकते हैं आप सिंबल है। Cocopeat अच्छे से पानी में एक्सपेंड होने लगा है, पाँच से दस मिनट लेता है और पूरी तरह से ये पानी में एक्सपेंड हो जाता है अगर अच्छी क्वालिटी का Cocopeat है तो। लेकिन फिर भी हम इसे करीब एक घंटे के लिए इस पानी में छोड़ देंगे ताकि अच्छे से पूरी जो छोटे-छोटे इसके कण हैं वो एक्सपेंड हो जाएं। और एक्सपेंड होने के बाद दोस्तों ये पूरी जो पानी जो दिख रहा है ये आपको Cocopeat से बाल्टी भरी नज़र आएगी। तो इसको फिर अच्छे से जब ये एक्सपेंड हो जाएगा तो हम इसे फिर निकाल के धूप में सुखा लेंगे और उसके बाद फिर हम इसे कहीं भी स्टोर कर सकते हैं। तो इसे हम छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। फिर देखिए दोस्तों इस प्रकार से हमने इसे निकाल के बोरे पे बिछा लिया है और इसे काफ़ी अच्छी मात्रा में धूप लग गई है और ये अच्छे से भुरभुरी हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी भुरभुरी हो गई है। तो Cocopeat को इस प्रकार से सुखा के हम स्टोर कर सकते हैं और पूरे साल अपने Garden में यूज कर सकते हैं। Cocopeat के मैं कुछ यूजेज बता दूं दोस्तों आपको, तो उसमें सबसे पहला जो यूज होता है, मिट्टी में हम Cocopeat को मिला के मिट्टी की जो गुणवत्ता होती है उसे बढ़ा लेते हैं। हालांकि Cocopeat में कोई न्यूट्रिशन वैल्यू नहीं होती है, कोई इसमें आपको न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते हैं पौधों के लिए, पर जो फिर भी इसकी जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा है। वो इसलिए क्योंकि ये मॉइस्चर को होल्ड करता है और उसके अलावा मिट्टी में जो वो होती, मिट्टी की जो ड्रेनेज सिस्टम है उसे अच्छी बनाती है और रूट्स के लिए एयरेशन अच्छी होती है। इसके मिलाने की वजह से जो मिट्टी के पार्टिकल्स आपस में जुड़ जाते हैं तो Cocopeat जब रहता है तो वो उसमें गमले में एयरेशन अच्छी हो जाती है।
तो कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमें Cocopeat यूज करना चाहिए। दूसरा, गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो Cocopeat जो है मॉइस्चर को होल्ड करके रखता है, रूट्स जलते नहीं है, डैमेज नहीं होते हैं। ये देखिए, सुखाने के बाद भी Cocopeat काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर इसमें बना हुआ है। तो इसके अलावा मैं बताऊं दोस्तों आपको, जो दूसरा यूज है ये है मल्चिंग का। चाहे गर्मी हो बरसात हो, तो दोनों ही सीजन में आप इससे मल्चिंग कर सकते हैं। गर्मियों में धूप से मिट्टी को प्रोटेक्ट करता है और बारिश में जो बारिश डायरेक्ट गमले में गिरती है उससे मिट्टी बाहर निकल जाती है, तो उससे भी बचाता है। फिर दोस्तों जो इसका अगला यूज है गार्डन में, जो सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है वो होता है सीडलिंग मिक्स बनाने में, जो इसमें कि सीड्स बहुत अच्छे से जर्मिनेट होते हैं, क्योंकि Cocopeat आप सभी जानते हैं मॉइस्चर होल्ड करके रखता है। तो 50% कंपोस्ट के साथ 50% Cocopeat मिला के हम सीडलिंग मिक्स बनाते हैं।
मिक्स मैं आपको दिखाता हूँ बना के और सीड्स भी लगा के दिखाता हूँ कि सीडलिंग मिक्स हमें कैसे बनानी है। तो मैं देखिए 50% ये गाय के गोबर की खाद है, इसे ले रहा हूँ, अच्छे से डिकम्पोज्ड है। आप Vermi compost भी ले सकते हैं। तो 50% काउडंग कंपोस्ट और 50% हमने साथ में Cocopeat इसमें मिला लेना है। अब ध्यान रखें सीडलिंग मिक्स बनाते समय जो ये बड़े बड़े रेसे हैं ये इसमें ना रहें, थोड़े बहुत कम मात्रा में होंगे तो चल जाएंगे, पर ज़्यादा मात्रा में होंगे तो वो स्पेस दे जाते हैं, रूट्स को ख़राब हो जाती हैं फिर उससे। तो इस प्रकार से हमने 50-50% cow dung compost, 50% vermi compost को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद दोस्तों ये हमारा सीडलिंग पॉट है, सीडलिंग ट्रे है, जिसमें हम सीडलिंग मिक्स लगाएंगे। और सीडलिंग हम किस चीज़ की लगाएंगे चलिए मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारे बैंगन का पौधा है सफ़ेद वाले। इसमें मैंने एक बैंगन छोड़ रखा था सीड के लिए, तो ये काफ़ी अच्छे से इसमें सीड बन गया है। तो अब हम इसी में से सीड्स निकाल के उस सीडलिंग मिक्स में लगाएंगे। तो दोस्तों ये सीडलिंग मिक्स है हमारी, जिसको कि हमें अच्छे से मिला लेना है। जो गाय की गोबर की खाद है और Cocopeat है, ये अच्छे से आपस में मिल जाएं। गाय की गोबर की जो खाद है काउडंग कंपोस्ट, ये न्यूट्रिएंट्स सीड्स को जब जर्मिनेट होंगे तो मिलेगा उन्हें, और Cocopeat मॉइस्चर होल्ड करके रखेगा तो नमी बनी रहेगी, सीड्स जो हमारे ड्राई नहीं होंगे। तो इस प्रकार से देखिए दोस्तों, हमने इन्हें मिक्स कर लिया अच्छे से। मिक्स करने के बाद हम इसे इस सीडलिंग ट्रे में भर लेंगे। जो बड़े बड़े टुकड़े हैं उन्हें हमें हाथ से मैश कर लेना है, मतलब बारीक कर लेना है। अगर बड़े रह जाएंगे तो मिट्टी ठीक से बैठेगी नहीं और एयर पॉकेट बने रहेगा, तो जिससे सीड्स खराब हो जाएंगे। एयर पॉकेट नहीं रहने देना है हमें।
तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने सीडलिंग मिक्स से अपना सीडलिंग पॉट को भर लिया है और अब हम निकालेंगे सीड अपने उस बैंगन से जो अभी हम तोड़ के ले आए हैं। तो इसे हम इस प्रकार से देखिए दोस्तों, हमने जो है अब इसमें देखिए ऊपर ऊपर ये जो सीड्स दिख रहे हैं, आप इन्हें डायरेक्ट भी लगा सकते हैं और धूप दिखा के सुखा के भी यूज कर सकते हैं। तो मैं इन्हें फ़िलहाल डायरेक्ट लगाने जा रहा हूँ, पर अगर आप इसे धूप दिखा के यूज करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो सभी जो ड्रेनेज होल्स हैं सब में हमने थोड़ा थोड़ा सा छेद कर लेना है, गैप कर लेना है और गैप करने के बाद एक एक सीड्स हमें सभी होल्स में डाल देने हैं। देखिए एक एक सीड हमें सब में। अब इसे हमें ढक देना है, कवर कर देना है दोस्तों। तो जो हमारी सीडलिंग मिक्स है उसी से हम इसे वापस से कवर कर देंगे। दोस्तों इसे कवर करने के बाद इसमें हमने करनी है वाटरिंग। वो वाटरिंग कैसे करेंगे दोस्तों, ये भी बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है, क्योंकि अक्सर क्या होता है हम वाटरिंग करते हैं तो हमारे सीड्स जो हैं निकल के बाहर चले आते हैं पानी का प्रेशर पड़ने की वजह से। तो इस चीज़ को बहुत ही ध्यान से देखें कि वाटरिंग कैसे करना है और उसके बाद इसे रखना कहाँ है। तो दोस्तों जो वाटरिंग करनी है हमें वो करनी है इस प्रकार से। आप किसी स्प्रेयर स्प्रेयर बोतल की मदद से इसमें वाटरिंग करें, जिससे कि जो मिट्टी है वो उखड़े नहीं और सीड्स अपनी जगह बने रहें।
अब दोस्तों अच्छे से वाटरिंग कर देने के बाद हमने इसे रख देना है शेडेड प्लेस में, जहाँ डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो अभी, जब तक कि हमारे सीड्स जर्मिनेट नहीं हो जाते। तो मैं इसे ले चल के रख देता हूँ शेडेड प्लेस में। आप भी अपने यहाँ, जहाँ भी आपके यहाँ छाएदार जगह हो, वहाँ रख दीजिए। जब इसमें एक बार सीड्स जर्मिनेट हो जाएँ तो फिर इसे धूप में रखना है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अगर कोई सुझाव हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।